Salman Khan का कंट्रोवर्शियल शो BiggBoss 17 इन दिनों चर्चा में बना हुआ है। वहीं biggboss में कंटेस्टेंट्स के लड़ाई झगड़े काफी लाइमलाइट में हैं। biggboss 17 के कंटेस्टेंट Vicky Jain और ankita lokhande के बीच झगड़े सोशल मीडिया पर चर्चा में बने हुए हैं। Munawar Faruqui भी उन दोनों की आपसी समझ का मजाक उड़ा चुके हैं। शो में आने से पहले कई लोग अंदाजा लगा रहे थे कि कपल्स biggboss के घर जाकर गलती कर रहे हैं। अब लोगों का ये डर सच साबित होता दिखाई दे रहा है। Ankita Lokhande पहले ही अपनी लव स्टोरी सुना चुकी हैं। उन्होंने बताया था कि शुरुआत में एक महीने डेटिंग करने के बाद ही उनका विक्की से ब्रेकअप हो गया था। Ankita Lokhande biggboss house में अकेला फील कर रही हैं। उन्हें लग रहा है कि उनके हस्बैंड Vicky Jain उनका साथ नहीं दे रहे। अंकिता की इन हरकतों से व्यूअर्स तो चिढ़ ही रहे थे। अब विक्की भी आपा खो चुके हैं। वो अंकिता पर बरस चुके हैं कि वो उनकी गुलाम नहीं है, वो उनके गेम के बीच में ना आए, वो अपनी नाक नहीं कटाना चाहते। Ankita Lokhande Sushant Singh Rajput के साथ लॉन्ग रिलेशनशिप में रहीं। ब्रेकअप के बाद वो काफ़ी डिप्रेस थीं। उसके बाद उनकी ज़िंदगी में विक्की आए। आपको बता दें कि Ankita Lokhande अपनी लव स्टोरी भी बता चुकी हैं कि कैसे अफेयर के एक मंथ बाद ही उनका ब्रेकअप हो गया। एक इंटरव्यू में Ankita Lokhande ने बताया था कि विक्की से मिलने के एक महीने बाद ही वो शादी करना चाहती थी, लेकिन विक्की भाग गए थे। शादी के एक साल बाद अंकिता ने बोला था कि शादी से एक साल पहले हमारा अफेयर हुआ था, उस टाइम भी हमें शादी करनी थी। एक महीना हमारा अफेयर चला और हमारा ब्रेकअप हो गया। विक्की ने कहा था कि मैं मुंबई में अपना घर नहीं बना पाऊंगा। अंकिता ने बताया था कि उन्होंने फिर से विक्की को कॉल करी और कहा कि हम दोस्त ही रहते हैं, क्योंकि वो उन्हें खोना नहीं चाहती थी। उसके बाद अंकिता विक्की के जर्सी लॉन्च इवेंट में गई। वहां उनका रिलेशनशिप फिर से शुरू हो गया था, लेकिन इस बार अंकिता ने विक्की से कहा कि उनके पेरेंट्स से पहले शादी का अप्रूवल लेकर आएं, तभी डेटिंग करें। उसके बाद साल 2021 में अंकिता और विक्की ने शादी कर ली। वेल, आपको क्या लगता है, विक्की और अंकिता का रिश्ता biggboss हाउस में खराब हो जाएगा या फिर वो फिर से एक होकर बाहर निकलेंगे? हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।